नमस्कार बच्चों। तो चलिए बच्चों, हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 23 तक कर लिया था, अब 24 करेंगे। और बच्चों 24 क्वेश्चन में एक गलती है, यहाँ पे नथिंग लिख दिया जबकि नोटिंग होना चाहिए। मैं बताता हूँ क्या है question. A game consist of tossing a coin three times, एक सिक्के को तीन बार उछाला गया, and noting the outcome each time, और तीनों बार उसे नोट किया गया कि हमारे पास क्या आया, हेड आया या टेल आया। If getting the same result in all the tosses is a success, कह रहा है कि अगर तीनों बार सिक्के उछालने पे एक ही जैसे कंटेंट आते हैं, या तो हेड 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 आ रहा है या तो टेल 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 आ रहा है, तो कह रहा है बताइए कि इस बात की क्या प्रोबेबिलिटी है कि वो हार जाएगा। मतलब क्या हुआ सोचो, दो दोस्त हैं, इसका नाम है भाई राम, जय श्री राम, और इनका नाम है श्याम, ठीक है जी। इन्होंने भाई एक ऐसी गेम खेली जो मतलब बिल्कुल बच्चों वाली गेम होती है, जैसे किस प्रकार की टॉस खेलने वाली, किस भाई सिक्के उछालते हैं, अगर तीन बार हेड आ गया तो मेरा, तीन बार टेल आ गया तो तेरा, ठीक है, इस तरीके से। तो बच्चों अब बात आती है, या अब राम ने बोला कि भाई या तो तीन बार हेड आ जाए तो भी ये कॉइन मेरा हो जाएगा, या तो तीन बार टेल आ जाए तब भी कॉइन मेरा हो जाएगा। तो कह रहा ठीक है, श्याम ने कहा ठीक है भाई कोई बात नहीं, इनके सिवा अगर कुछ भी आ गया, मान ले दो बार हेड आके एक बार टेल आ गया, या एक बार टेल आके दो बार हेड आ गया, इस तरीके से कुछ भी हो गया तो फिर ये सिक्का मेरा हो जाएगा। कह रहा ठीक है भाई। तो बताओ कि इस राम के हारने की प्रोबेबिलिटी क्या है? अगर भाई या तो तीन बार हेड आए या तो तीन बार टेल आए तभी ये जीत सकता है, नहीं तो ये हार जाएगा। तो यही पूछा जा रहा है कि बताइए, बताइए कि ये, ये हार सकता है या जीत सकता है। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। ठीक है, सबसे पहले after tossing a coin three times, three times, तीन बार, तीन बार सिक्का उछालने पर, ठीक है, ठीक है, तीन बार सिक्के उछालने पर आउटकम्स आएंगे। क्या आउटकम्स आएंगे उसको एस से डिनोट करते हैं। आउटकम्स को किससे डिनोट करते हैं? एस से। अच्छा बच्चों एक बात याद रखना कि सिक्के के कितने पहलू होते हैं? दो पहलू होते हैं, एक होता है हेड और एक होता है टेल, एक होता है हेड और एक होता है टेल। और जैसे ही बच्चों हम सिक्के को उछालते हैं, जैसे ही हम सिक्के को उछालते हैं तो बच्चों या तो हेड आने की संभावना होती है या तो टेल आने की संभावना होती है। मतलब एक सिक्के में कितने पहलू हैं? दो, यानी दो कंडीशन पॉसिबल है।
अब उछाला कितनी बार है? तीन बार। तो जितनी बार उछाला जाएगा वो उसकी पावर होता है। तो यानी दो की पावर तीन कितना होता है बच्चों? आठ। दो की पावर तीन कितना होता है? आठ। तो इसका मतलब हमारे पास कितने केस बनेंगे? आठ केस बनेंगे। क्या करने पर? एक सिक्के को तीन बार उछालने पर आठ केस बनेंगे। और अगर मान लो एक सिक्के को दो बार उछाला तो मतलब सिक्के के पहलू कितने होते हैं? दो। उछाला कितनी बार? दो बार। तो जितनी बार उछालेंगे वो उसकी पावर। तो दो का स्क्वायर क्या होता है? चार। मान लो चार बार उछालेंगे तो सिक्के के पहलू कितने होते हैं? दो। उछाला कितनी बार? चार बार। तो चार इसकी पावर। दो की पावर चार क्या होती है? सोलह। लेकिन बच्चों हमें कितनी बार उछालने के लिए बोला गया है? तीन बार। तो तीन बार अगर हम सिक्के को उछालेंगे तो उसके कितने कंडीशन बनेंगे? आठ कंडीशन बनेंगे। और बच्चों आठ कंडीशन कैसे लिखते हैं तो आइए सीखते हैं। चार बार हेड लिखिए, चार बार टेल लिखिए, दो बार हेड लिखिए, दो बार टेल, दो बार हेड, दो बार टेल, एक बार हेड, एक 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 बार टेल। देखो आठ कंडीशन बन गए, तीन, तीन, छह और दो, आठ। अब उसने बोला है कि भाई अगर, अगर यहाँ पे जो भी जीतना चाह रहा है, या तो दो, या तो उसके पास हेड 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 आए, या तो टेल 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 आए, तभी वो जीतेगा, नहीं तो हार जाएगा। तो बोल रहा है कि बताओ इसके हारने की प्रोबेबिलिटी क्या है। तो पहली बात, P losing the game, losing the game, ठीक है, लूजिंग द गेम मतलब हारने की प्रोबेबिलिटी, ठीक है। पी खेल हारना, खेल का हारना, हाँ जी, खेल का हारना। अब मुझे बताइए खेल को हार रहा है, कैसे हार रहा है? अगर हेड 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 आता तभी जीतता, या टेल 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 आता तभी जीतता, ठीक है। लेकिन इस कंडीशन को और इस कंडीशन को छोड़ के बाकी सभी कंडीशनों पे क्या कर रहा है वो? हार रहा है। और इन दो कंडीशन पे क्या कर रहा था वो? जीत रहा था। तो बच्चों हमारे पास कितनी ऐसी कंडीशन है जिसपे वो हार रहा है? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। छह ऐसी कंडीशन है जिसपे वो क्या कर रहा है? हार रहा है। कितने में से? आठ में से। कितने में से? आठ में से। बस काट दो, दो तिया दो चौके, आंसर कितना आ गया? तीन बटा चार। यानी उसके हारने की प्रोबेबिलिटी कितनी है भाई? तीन बटा चार। और मान लो जीतने की पूछ ले, विनिंग, विनिंग द गेम, जीतने की, खेल का जीतना, खेल का जीतना, जल्दी बता दो, खेल का जीतने में क्या होगा भाई? बताओ कितने केस में जीत रहा है? सिर्फ दो केस में, कितने में से? आठ में से। तो यानी जीतने की प्रोबेबिलिटी कितनी हुई? दो एकम दो, दो चौके आठ। पल्ले पड़ी बात, फटाफट नोट करेंगे।
तो ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर 24। अब आता है क्वेश्चन नंबर 24 का और पार्ट आता है, इसी का सेकंड पार्ट, मतलब और पार्ट है। ये देखो एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है ये, ठीक है, यहाँ पे करा रहा हूं, इसी का और पार्ट है बच्चों, ये 24 का ही और पार्ट। क्वेश्चन क्या है कि आपके पास ना कैसेट्स हैं, पहले के टाइम में डीवीडी आती थी ना, जो डीवीडी वगैरह में लगती थी, कैसेट्स लगती थी, तो उन कैसेट्स पे ना नंबर लिखे हुए हैं। कितने नंबर लिखे हुए हैं? 1 2 3 से लेके कहां तक, 80 तक। कहां तक नंबर लिखे हुए हैं बच्चों? 80 तक नंबर लिखे हुए हैं। तो आपसे पूछा गया है कि बताओ अगर हम उस बॉक्स में से, जिस बॉक्स में ये कैसेट्स पड़े हैं, उस बॉक्स में से रैंडमली यछादृश, मतलब क्या बिना देखे रैंडमली हम हाथ डालें और एक ऐसा डिस्क निकालें जो एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। परफेक्ट स्क्वायर नंबर मतलब क्या? जो किसी का पूर्ण वर्ग का नंबर है। जैसे 2 का स्क्वायर कितना होता है? 4, आ, 4 के बाद 9, 9 के बाद 16, इस तरीके से कोई परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। तो बताइए इस बात की कितनी प्रोबेबिलिटी होगी। तो चलिए, number of, number of disc, ठीक है, number of disc which has perfect square number, which has perfect square number। हाँ जी, डिस्क की संख्या जिन पर पूर्ण वर्ग संख्या है, जिन पर पूर्ण वर्ग संख्या है। तो हाँ जी, अब मुझे बताओ 1 से लेके 80 के बीच में ऐसे कितने नंबर हैं जो परफेक्ट स्क्वायर हैं? तो देखो चार, चार एक परफेक्ट स्क्वायर है 2 का, फिर 9, फिर 16, फिर 25, फिर 36, फिर 49, फिर 64, फिर 81। अच्छा अब बताओ क्या 81 पॉसिबल है बच्चों? नहीं। क्यों? क्योंकि डिस्क तो है ही हमारे पास 1 से लेके 80 नंबर तक। डिस्क हमारे पास है ही कहां तक? 1 से लेके 80 नंबर तक। तो क्या 81 पॉसिबल है? नहीं है। तो इसका मतलब ये हट गया। तो भाई हमारे पास नंबर ऑफ डिस्क यानी ऐसी डिस्क की संख्या जिनके ऊपर परफेक्ट स्क्वायर नंबर लिखा हुआ है वो कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7। कितने नंबर है हमारे पास ऐसे? 7 नंबर है बच्चों। कैसे कितने नंबर है? 7 नंबर है। और हमें प्रोबेबिलिटी क्या निकालनी है? प्रोबेबिलिटी निकालनी है disc which has Perfect square number, perfect square number, ठीक है भाई। क्या निकालना हमें? डिस्क जिस पर पूर्ण वर्ग संख्या हो, पूर्ण वर्ग संख्या हो। हाँ जी, तो बताओ पूर्ण वर्ग वाली कितनी संख्या है? सात। और टोटल डिस्क कितने हैं? अस्सी। तो आंसर कितना आ गया? सात बटा अस्सी। कितना आ गया? सात बटा अस्सी। देखो फ्री के नंबर दिए हुए हैं चार में, करो। एक मिनट, सात बटा अस्सी नहीं, एक भी तो एक स्क्वायर है। देखो बच्चों, अरे एक भी तो एक का स्क्वायर है, तो सात नहीं आठ होगा यहाँ पे, फिर आठ बटा अस्सी, काटो इसको, एक बटा दस, प्रोबेबिलिटी कितनी आ गई? एक बटा दस, क्योंकि एक भी तो अब एक का ही स्क्वायर होता है। करो, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, हम्म ठीक है, ये कराते हैं, करो इसे, तीन चार क्वेश्चन कर लो अच्छे अच्छे से। ट्वेंटी फाइव है, फिर ट्वेंटी सिक्स। चलो बच्चों ये उतार लिया होगा। इधर देखो, अब क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखो। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में आपसे क्या कह रहा है? आपसे क्वेश्चन नंबर पच्चीस में कहा है कि एक डाई है आपके पास जिसे एक बार उछाला गया और उसमें एक नंबर आया, क्या एक नंबर आया प्राइम नंबर, और सेकंड केस में कह रहा है कि एक नंबर आया दो से छह के बीच में, between two and six, between two and six. ध्यान देना भाई, अरे डाई समझते हो? डाई तो हर बच्चा समझता होगा भाई, पासा, ठीक है, आप जानते हो लूडो सभी ने खेला होगा, हर किसी में भाई हर डाई में कितने नंबर होते हैं? छह नंबर होते हैं, एक दो तीन चार पांच छह, इस तरीके से नंबर डॉटेड बने होते हैं उसमें, ठीक है। अच्छा, अब ध्यान से देखिएगा बच्चों कि डॉटेड बने होते हैं इसमें, इस तरीके से होते हैं कुछ, एक ऐसे, फिर इसमें पांच नीचे इसके फेज में, ठीक है, ऐसे ही होता है ना। और फिर यहाँ पे जैसे ये छह होता है या चार होता है तो इधर दो हो गया, फिर इस तरीके से इसमें तीन हो गया, फिर इधर से छह हो गया, ऐसे ऐसे करके ऐसे ही होता है। तो इस तरीके से डॉटेड बने होते हैं। तो बच्चों याद रखना, सबसे पहले पॉसिबिलिटीज After after rolling after rolling a die once, ठीक है भाई, एक बार, एक बार पासा, पासा फेंकने पर प्राप्त संभावनाएँ, संभावनाएँ। हाँ भाई, क्या संभावनाएँ हो सकती हैं बच्चों? भाई कोई भी पासा फेंकने पे छह संभावनाएँ हो सकती हैं, या तो एक आएगा, या तो दो आएगा, या तो तीन आएगा, या तो चार आएगा, या तो पाँच आएगा, या तो छह आएगा। यही छह संभावनाएँ हो सकती हैं। नाउ अब हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है, प्रायिकता निकालनी है। क्या प्रायिकता? पहली प्रायिकता निकालनी है कि वो एक प्राइम नंबर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Prime number. Prime number समझते हो? अभी मैंने कल ही बताया था आप लोगों को, अभाज्य संख्या कौन सी होती है? अभाज्य संख्या जो एक से और अपने आप से ही डिवाइड हो, ठीक है। आसान शब्दों में यही होता है इसका डेफिनेशन कि अभाज्य संख्या प्राइम नंबर वो होता है जो अपने आप से या एक से, इन्हीं से डिवाइड हो और किसी से ना हो। तो ऐसे कौन कौन से नंबर है बच्चों? एक नंबर है दो, एक नंबर है तीन, एक नंबर है पाँच। तो ये तीन ऐसे नंबर हैं इसमें, ये तीन ऐसे नंबर हैं जिसकी अभाज्य संख्या कितनी है बच्चों? जिसकी अभाज्य संख्या, सॉरी, जो क्या है, अभाज्य संख्या है। अब कुछ बच्चे कहेंगे वन भी तो एक प्राइम नंबर है, तो भाई वन एक प्राइम नंबर नहीं है। इसका रीजन क्या है कि भाई देखो, इसके प्राइम नंबर के हमेशा दो फैक्टर बनते ही बनते हैं, कौन? एक खुद और एक वन। लेकिन वन का प्राइम नंबर क्यों नहीं बनता? क्योंकि वन अपने आप में ही एक अपना डिविजिबल है और किसी से डिवाइड होता ही नहीं है, ठीक है। क्योंकि वन किससे डिवाइड हो सकता है? सिर्फ वन से, यानी अपने आप से, ठीक। तो इस वजह से यहाँ पे, क्योंकि देखो इसकी और भी बहुत सारी थ्योरी है, इस मैंने आपको सबसे छोटी वाली थ्योरी बता दी कि वन क्यों एक प्राइम नंबर नहीं है। वैसे अगर इसकी थ्योरी जानना चाहो तो बहुत सारे मैथमेटिशियन की बहुत सारी थ्योरीज हैं, ठीक है, लेकिन हमें अभी वो नहीं जानना, हमें बस ये पता करना था प्राइम नंबर कौन कौन से हैं। तो दो है, तीन है, पांच है, तो यानी ये तीन प्राइम नंबर हैं, कितने में से? छह में से। तो यानी प्रोबेबिलिटी कितनी आ गई बच्चों? एक बटा दो। Question number second, question number second क्या निकालना है? क्वेश्चन नंबर सेकंड निकालना है हमें दो से छह के बीच में आने वाले नंबर, ठीक है, नंबर बिटवीन टू एंड सिक्स, दो और छह के बीच, बीच आने वाली संख्या, आने वाली संख्या। हाँ जी, तो जल्दी बता दो, दो और छह के बीच में कौन कौन सी संख्या आ रही है? तीन आ रही है, चार आ रही है, पांच आ रही है। कौन कौन सी आ रही है? तीन आ रही है, चार आ रही है, पांच आ रही है। तो मतलब तीन बटा छह फिर से कटेगा एक बटा दो, फिर से कटेगा कितना? एक बटा दो। उतारो। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, ये अच्छा है क्वेश्चन।
नोट करो बच्चे से। अच्छा बच्चों अब है क्वेश्चन नंबर 26, ये 25 था भाई, ठीक है, ये जो करवाया क्वेश्चन नंबर 25 था ये। चलो हो गया। अब देखेंगे बच्चों क्वेश्चन नंबर 26, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन देखो क्या दिया गया है, कह रहा है भाई आपके पास ना दो सिस्टम ऑफ इक्वेशन दी गई है हमने, और वो दोनों सिस्टम ऑफ इक्वेशन क्या है, C x three Y three minus C बराबर जीरो, एक इक्वेशन ये है फर्स्ट, और एक इक्वेशन है twelve x C Y minus C बराबर जीरो, इक्वेशन नंबर सेकंड। और पता क्या बोल रहा है आपसे, आपसे बोल रहा है कि ये जो इक्वेशन है ना बच्चों, ये इनफिनाइट मैनी सॉल्यूशन लाता है। तो बच्चों याद करो, इनफिनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए मैंने आपको क्या बताया था, ध्यान देना। यहां पे इसने बोला है solve for, solve for infinite many solution. तो अगर आपको याद हो, मैंने कल वाली क्लास में ही आपको इनफिनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए कंडीशन दी थी। मतलब क्या बोला है, अनेक हल के लिए, अनेक हल के लिए हल करो, अनेक हल के लिए हल करो। नाउ हाँ जी, इनफिनाइट मैनी सॉल्यूशन, अनेक हल के लिए हल क्या होता है, याद करो बच्चों, ए वन अपॉन में ए टू बराबर बी वन अपॉन में बी टू बराबर सी वन अपॉन में सी टू। याद आया कुछ धुंधला धुंधला याद आया कि भाई <clears throat> सॉरी, कि भाई इनफिनाइट मैनी सॉल्यूशन के लिए कंडीशन क्या बनती है, ए वन अपॉन में A two, B one upon में B two, C one upon में सी टू। सही बात है, तो बस बात खत्म। नाउ पहली इक्वेशन के अंदर सारे वन वाले होते हैं, सारे कौन होते हैं? वन वाले। तो x के साथ जो होगा वो a1 होगा, तो x के साथ कौन है? C, तो ये a1 है। Y के साथ जो होगा वो b1 होगा, तो y के साथ कौन है? तीन। और जो अकेला होगा ना x का ना y का, वो होगा c1, तो c1 क्या आ गया आपका? थ्री माइनस सी, ठीक है। अब जो दूसरी इक्वेशन में x के साथ होगा वो आपका a2 होगा, और दूसरी इक्वेशन में जो y के साथ होगा वो आपका b2 होगा, और जो अकेला होगा वो c2 होगा। हाँ भाई, तो c2 यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है बोलो? मोस्टली बच्चे c2 बोल रहे होंगे c, लेकिन बच्चों ऐसी गलती मत कर देना, यहाँ c नहीं है, माइनस का c है, तो माइनस प्लस को इंक्लूड करते हुए चलना है, तो माइनस का c। नाउ अब पुट करो, नाउ पुट, अब पुट करो a1 की जगह पे c, a2 की जगह पे 12, b1 की जगह पे 3, b2 की जगह पे, सॉरी b2 की जगह पे c है, y लिख दिया मैंने, c बराबर c1 की जगह पे 3 माइनस सी, c2 की जगह पे माइनस का c। अब क्या करना है, कंपेयर करना है, किसी भी एक को कंपेयर कर लो, वैल्यू अपने आप आ जाएगी। तो मुझे सबसे आसान ये लग रहा देखने में, क्योंकि उसमें तो बहुत सारे माइनस माइनस के लफड़े हैं, तो क्यों हम माइनस के लफड़ों में पड़े, तो ये ज्यादा आसान लग रहा है, तो इसको सॉल्व करेंगे। c को इससे माइनस करो, c सॉरी मल्टीप्लाई करो, c स्क्वायर, बारह को तीन से मल्टीप्लाई करो छत्तीस, स्क्वायर वहां जाएगा क्या बन जाएगा रूट छत्तीस। बता दो रूट छत्तीस किसका होता है, जल्दी बता दो। ये होता है छह का, तो प्लस माइनस सिक्स, तो यानी c की वैल्यू क्या आ गई, प्लस माइनस सिक्स। सॉल्व कर दो, हो गया आंसर, है ना आसान। नोट करो बच्चों। इसके बाद हम करते हैं क्वेश्चन नंबर 27 नहीं करेंगे क्योंकि 27 है रूट टू इररेशनल नंबर है या नहीं प्रूफ करो, तो ये सब चीजें आप लोगों ने अच्छे से नोट डाउन कर रखी होंगी, ठीक है। तो बस ये ओरल वाली चीजें हैं, तो ये तो खुद ही पढ़ के करोगे, सारे प्रैक्टिकल फॉर्म मैं कराऊंगा। हो गया। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। चलो देखेंगे जरा क्वेश्चन नंबर 28।
देखो बच्चों क्या बोला गया आपसे क्वेश्चन नंबर 28 में, कह रहा है find the value of k, k का मान निकालो अगर आपके पास एक पॉलिनोमियल दिया गया है। देखो 28, द गिवन पॉलिनोमियल इज, दिया गया बहुपद है। हाँ जी, बहुपद क्या दिया गया आपको, x square minus k plus six x plus two, two k minus one, ये आपको दिया गया है पॉलिनोमियल। ये क्या दिया गया है आपको, पॉलिनोमियल। कह रहा है and has its sum of zeros is equal to half of their product. ये हम बाद में समझेंगे, लेकिन आपको मैं पहले क्या समझाना चाहूँगा, देखो आगे की जो इसकी लाइन है वो तो अभी मैं समझाऊँगा ही, बेफिक्र रहो। लेकिन पहले मैंने आपको ये याद रख करो कि आप लोगों ने, सभी बच्चों ने क्या सीखा है कि जब भी आपको पॉलिनोमियल दे दिया जाए तो आप दो बातें बिल्कुल अपने दिमाग में बसा लो। कौन कौन सी बातें? पहली, पहली कंडीशन, एक मिनट बच्चों, एक मिनट आया मैं। हाँ जी बच्चों, तो हमने दो कं-, दो कंडीशन सीखी थी। क्या सीखी थी बच्चों? कि अगर आपको कोई पॉलिनोमियल दे दे तो आप दो चीजें तो बिल्कुल बिना सोचे समझे निकालेंगे। पहला सम ऑफ जीरोस, दूसरा प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। मतलब पहला आप क्या निकालेंगे, सम ऑफ जीरोस मतलब शून्यकों का योगफल, और दूसरा क्या निकालेंगे, शून्यकों का गुणनफल। तो चलिए कैसे, सबसे पहले नाउ सम ऑफ जीरोस, क्या बोलते हैं इसको, शून्यकों का योगफल बराबर किसके होता है, माइनस बी अपॉन ए, याद होगा आप लोगों को। डिनोट किससे करते हैं इसको, अल्फा प्लस बीटा से। किससे, अल्फा प्लस बीटा। ये माइनस किसका है, फॉर्मूले का। और बी है क्या आपके पास, बी है आपके पास माइनस के प्लस सिक्स, क्योंकि मैंने बताया था ना माइनस और प्लस को इंक्लूड करते हुए चलना है। तो आपका बी कौन है, माइनस के प्लस सिक्स, और ए कौन है, ए, इसके आगे कुछ नहीं है तो वन, तो इसका मतलब minus minus plus k plus six, यानी बच्चों आपका सम ऑफ जीरोस कितना आया, के प्लस सिक्स। अब निकालेंगे प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। अब क्या निकालेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। ये दो चीजें तो फिक्स हैं पॉलिनोमियल के क्वेश्चन में कि निकालना ही निकालना है, शून्यकों का गुणनफल, ये तो आपको निकालना ही है बच्चों हर हाल में। और इसका फॉर्मूला होता है सी अपॉन में ए। अब ये गुणनफल है, प्रोडक्ट है, तो अल्फा इंटू में बीटा।
सी कितना है? सी है आपका टू टू के माइनस वन, ए कितना है आपका वन, तो इसका मतलब आपका अल्फा बीटा क्या आ गया, अंदर मल्टीप्लाई कर दो, टू टू जा फोर के टू, तो इस तरीके से आपका अल्फा बीटा भी आ गया। ठीक है, चलिए अब क्या है, हाँ जी अल्फा बीटा भी आ गया। अब क्या है, अब क्वेश्चन में आपसे बोला गया है कि जो सम ऑफ जीरोस है ना बच्चों, वो प्रोडक्ट का हाफ है, मतलब जो शून्यकों का योगफल है वो गुणनफल का हाफ है। बस बात खत्म। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, प्रश्नानुसार क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार क्या लिखेंगे कि sum of zeros is half of product of zeros. Hindi में क्या लिखेंगे, शून्यकों का योगफल बराबर है शून्यकों के गुणनफल का आधा, शून्यकों के गुणनफल का आधा। ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये क्वेश्चन खुद बोल रहा है। क्वेश्चन ने क्या बोला है कि जो शून्यकों का योगफल है वो गुणनफल का आधा है, तो ये रहा शून्यकों का योगफल और गुणनफल का आधा, गुणनफल का आधा। इंग्लिश में क्या बोला है कि sum of zeros is half of product of zeros. तो सम ऑफ जीरोस ये रहा, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस ये रहा, उसका हमने क्या कर दिया, हाफ कर दिया, बात खत्म। सम ऑफ जीरोस ताजा ताजा क्या निकाला हमने, के प्लस सिक्स बराबर प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी ताजा ताजा क्या आया भाई, फोर के माइनस टू अपॉन में टू। ठीक है, ये टू यहां पे क्या कर रहा है, डिवाइड, वहां जाके क्या करेगा जल्दी बता दो, मल्टीप्लाई करेगा, तो कर दो टू के प्लस सिक्स बराबर फोर के माइनस टू, अंदर मल्टीप्लाई करो टू के, छह दूनी बारह, चार के माइनस दो। अब क्या करेंगे, के वाले को के की तरफ, बिना के वाले को बिना के की तरफ, तो ये दो छोटा है चार बड़ा है, तो भाई छोटे को लेके जाएंगे, दो इधर प्लस का उधर जाके माइनस, माइनस का दो इधर आके प्लस, तो ये प्लस का टू के उधर जाके क्या हो गया, माइनस का टू के। ठीक है, फोर के में से टू के गया तो कितना बचा, टू के, बारह और दो कितना होते हैं बच्चों, चौदह। समझ में आई बात क्या कह रहा हूं मैं, मैं क्या कह रहा हूं कि ये इधर जाके माइनस हो गया, मतलब ये टू के प्लस का उधर जाके माइनस, ये माइनस का टू इधर आके प्लस, ये टू इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, कट गया सेवन, तो इसका मतलब कितना आया बच्चों, के की वैल्यू सेवन, और आंसर हमारा हिट और मिल गए हमें पूरे तीन नंबर। चलिए फटाफट कीजिए।
ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर 29 क्या है पहले पढ़ते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, ये क्वेश्चन तो निकला भाई आपका किसका, थर्ड चैप्टर का। कैसे, जरा पढ़ते हैं। कह रहा a father age is 3 times the sum of the age of his 2 children. After 5 years his age will be 2 times the sum of their ages. Find the present age of father. पहले इसको पूरी तरीके से डिफाइन करते हैं, फिर इसके बाद आगे क्वेश्चन बढ़ेंगे। कह रहा भाई एक पिताजी हैं जो अपने दो बच्चों, जो अपने दो बच्चों की एज से 3 गुने बड़े हैं। कितने बड़े हैं? 3 गुने बड़े हैं। ठीक है जी। अच्छा, आगे क्या बोला जा रहा है, ध्यान से सुनना क्या बोला जा रहा है कि एक मतलब फादर हैं जो अपने दो बच्चों की एज से 3 गुने बड़े हैं, दो बच्चों की एज से 3 गुने बड़े हैं। और फिर कह रहा है कि 5 साल बाद, आफ्टर 5 इयर्स, 5 साल बाद पिताजी अपने बच्चों के एज के, अपने बच्चों के, ठीक है, कह रहे हैं after 5 year his age will be 2 times the sum of their ages. ठीक है, मतलब क्या कह रहे हैं कि भाई आज से 5 साल बाद, आज से 5 साल बाद पिताजी बच्चों के एज के सम के दुगने हो जाएँगे। मतलब बच्चों की जो एज होगी उसके सम से कितने हो जाएँगे, डबल हो जाएँगे। उसके सम से कितने हो जाएँगे, डबल हो जाएँगे। तो आ, आपसे पूछा जा रहा है find the age of father, find the age of father. तो बताइए पिताजी की एज क्या है। क्वेश्चन दिखने में बहुत आसान लग रहा है लेकिन थोड़ा सा टिपिकल है। और टिपिकल किस तरीके का बच्चों, अगर आपने इसके वर्ड्स को समझ लिया तो आपके लिए काम हो गया, अगर वर्ड्स को नहीं समझा तो वहीं खेल खत्म। अगर आप ध्यान से देखो तो क्या बोला गया आपसे, पिताजी एक बच्चे दो, यहाँ पे कितने बच्चे दो। अब आप दोनों बच्चों की एज अलग-अलग मानोगे या नहीं मानोगे, यहाँ पर ऐसी कोई कंडीशन दी नहीं गई है। यहाँ पे सीधा बोला गया है कि पिताजी अपने दोनों बच्चों की एज का 3 गुना है। तो इसका मतलब ये होगा कि दोनों बच्चे की एज को एक यूनिट मान लिया है। मान लो दो बच्चे हैं, एक 10 साल का, एक 5 साल का है या 6 साल का है, उन दोनों को मिला के एक एज बना दी। ठीक है, उन दोनों को मिला के एक एज बना दी कि भाई 10 और 6 16 साल के हो गए, दोनों बच्चे मिला के एक ही यूनिट बना दिया। यानी 16 साल जो है वो दोनों बच्चों को रिप्रेजेंट कर रहा है। मेरी बात को समझना, मतलब यहाँ पे दोनों बच्चों की एज से मतलब क्या है कि अगर एक बच्चा 10 साल का है और दूसरा बच्चा 6 साल का है तो टोटल की एज कितनी हो गई, टोटल एज हो गई 16 साल। तो बच्चों इस 16 साल को उसने एक सिंगल यूनिट मान लिया, एक सिंगल यूनिट मान लिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों बच्चों को एक ही एज से रिप्रेजेंट करने के लिए इसने क्वेश्चन में बोला है। वो कैसे बोला है आपको बोलेगा नहीं वो, वो हमें खुद समझना है। क्योंकि पिताजी एक और बच्चे कंपेयर किससे कर रहे हैं, दो से। और जब भी कंपैरिजन होता है ना बच्चों तो दो लोगों के बीच में होता है, और यहाँ तो तीन लोग हो गए, एक पिताजी और दो बच्चे, तो तीन लोग हो गए ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, उन दोनों बच्चों को आपस में मिलाकर एक एज में कन्वर्ट करना होगा। क्यों? क्योंकि कंपैरिजन हमेशा कितने लोगों के बीच में होता है? दो लोगों के बीच में। इस वजह से हम दोनों बच्चों को क्या कर देंगे? दोनों बच्चों को मिला के एक ही एज में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे let the present age of, हाँ जी, प्रेजेंट एज ऑफ फादर, जल्दी बताइए क्या होगा? एक्स ईयर्स एंड, यानी हिंदी में क्या लिखेंगे? माना पिता की वर्तमान आयु, वर्तमान आयु कितनी है बच्चों? एक्स वर्ष and the present age of both children, ठीक है, कितने मान लेंगे? वाई ईयर्स, कितनी मान लेंगे? वाई ईयर्स, तथा दोनों बच्चों की आयु, दोनों बच्चों की आयु। अब दोनों बच्चों की मिला के आयु कितनी मान ली हमने? वाई ईयर, कितनी मान ली? वाई ईयर। अब उसने आगे क्या खेल खेलने के लिए बोला भाई कि पिताजी की एज, पिताजी की एज बच्चों की एज के तीन गुनी है। चलो भाई अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, हाँ जी भाई पिताजी कितने साल के हैं? एक्स साल के। बच्चे, दोनों बच्चे कितने साल के हैं? वाई साल के। अच्छा अब एक बात याद करो, आप लोगों ने अपने बेसिक्स में ये पढ़ा होगा कि जब भी कंपैरिजन करने का काम करते हैं हम लोग तो हमेशा प्लस माइनस मल्टीप्लाई वगैरह जो भी करते हैं हम, यानी प्लस का काम और मल्टीप्लाई का काम जब भी करते हैं तो किसके साथ करते हैं? छोटे के साथ। किसके साथ करते हैं? छोटे के साथ। क्यों? क्योंकि भाई देखो बड़े को तो छोटा किया नहीं जा सकता, और कर भी सकते हैं लेकिन वो करो मत, क्योंकि ज्यादा आसान छोटे को बड़ा बनाना होता है। जैसे आपके पास दस रुपए और आपके दोस्त के पास सात रुपए है, तो उसको दस रुपए बनाना कैसे आसान रहेगा? तीन रुपए ऐड कर दो, क्योंकि हम लोग, हम लोगों को ऐड करना और मल्टीप्लाई करना ज्यादा आसान लगता है, बल्कि माइनस करना और डिवाइड करना थोड़ा मुश्किल लगता है। तो इसलिए कंसेप्ट तो मैं माइनस और डिवाइड वाला भी करवा सकता हूं, लेकिन मैं ज्यादा कंफ्यूजन पैदा नहीं करना चाहता। तो एक ही यूनिवर्सल तरीका सीखो जो, जो कि आप किसी भी क्वेश्चन में अप्लाई करो तो परफेक्ट बैठे, ठीक है। तो मुझे पता है भाई बच्चे छोटे हैं पिताजी बड़े हैं, और ये बात बताने की जरूरत नहीं है, ये अंडरस्टूड सी बात है, पिताजी बड़े ही होंगे बच्चे छोटे ही होंगे। तो भाई पिताजी कितने बड़े हैं? तीन गुना बड़े हैं। किससे? बच्चों से। तो इसका मतलब छोटा कौन हुआ? बच्चे। तो ये जो मल्टीप्लाई वाला काम है हम किसके साथ करते हैं? छोटे के साथ। तो छोटा है कौन? बच्चा। कितना छोटा है? तीन साल। तो तीन मल्टीप्लाई कर देंगे, तो यह आ गया आपका x बराबर three y. Equation number first, equation number first. Now अब सेकंड केस में, सेकंड केस में क्या कह रहा है? पांच साल बाद, पांच साल बाद, ठीक है, पांच साल बाद After five year his age will be two times two times the sum of their ages, the sum of their ages. हाँ जी, कह रहा है कि पाँच साल बाद पिता अपने बच्चों के एज के सम के डबल होगा। पाँच साल बाद, आज से पाँच साल बाद, मान लीजिए आपके पिताजी अभी फोर्टी के हैं और आप मान लीजिए कितने के हैं भाई, फोर्टीन के हैं, तो भाई क्या होगा, आज से पाँच साल बाद आपके पापा फोर्टी फाइव के हो जाएँगे, तो क्या आप नहीं बढ़ोगे? आप भी तो पाँच साल एक्स्ट्रा हो जाओगे, मतलब फोर्टीन के हो तो नाइनटीन के हो जाओगे। तो बस बच्चों यही केस यहाँ पे समझना है। लेकिन यहाँ पे बच्चे एक छोटी सी गलती करते हैं, यहाँ पे एक छोटी सी गलती करते हैं। क्या गलती करते हैं मैं बताता हूँ। भाई पिताजी अभी कितने साल के हैं? एक साल के हैं। दोनों बच्चों की मिलाकर एज कितने साल है? वाई साल है। दोनों बच्चों की मिलाकर एज है वाई साल। अच्छा, after five year, after five years, पाँच साल बाद, पाँच साल बाद क्या पिता अभी भी एक्स के रहेंगे? नहीं, पाँच साल बाद पिता एक्स प्लस फाइव के हो जाएँगे। कितने के हो जाएँगे? एक्स प्लस फाइव। मतलब अगर अभी आपके पापा फोर्टी के हैं तो पाँच साल बाद फोर्टी फाइव, मतलब आपने क्या किया? ऐड किया। आपने क्या किया? ऐड। तो भाई अगर अभी ये पिता एक्स साल का है तो पाँच साल बाद कितने का हो जाएगा? एक्स प्लस पांच। ठीक है। अच्छा, अभी वह बताओ, जब पिता की एज बढ़ेगी तो बच्चों की तो भी एज बढ़ेगी, बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? जल्दी बताओ भाई। अगर मैं कह रहा हूँ कि यहाँ पर पिता की एज बढ़ रही है तो बच्चे की एज भी बढ़ेगी। अच्छा, ये वाई एज कौन सी है बच्चों? ये वाई एज दोनों बच्चों की मिलाकर है। तो अब एक बात बताओ, जब यहाँ पर एज बढ़ने की बात होगी तो दोनों बच्चों की एज अगर मैं मिला के बढ़ा भी देता हूँ, खुद सोचना जरा, इधर देखना, ये बच्चा मैंने कितने साल का लिया था? दस साल का। और ये बच्चा मैंने कितने साल का लिया था? छह साल का। दोनों बच्चों की एज कितनी हो गई? सोलह साल। अब एक बात जरा गौर से सुनना, पिताजी की एज एक्स थी तो बढ़ा के मैंने पांच एक्स कर, यानी एक्स प्लस पांच कर दी। बच्चों की, दोनों बच्चों की एज वाई है तो पांच साल बाद कितनी हो जाएगी? याद करो, क्या ऐसा हो जाएगी वाई प्लस फाइव? क्या वाई प्लस फाइव होगी? खुद सोचो भाई, वाई प्लस फाइव नहीं होगी। पता है क्यों? क्योंकि जब ये पांच साल बढ़ाओगे, ये तो एक ही बच्चे की बढ़ी ना। अरे भाई एक बात बताओ, दस और छह सोलह साल, जब पांच साल बाद एज बढ़ेगी तो इसकी भी पांच साल बढ़ेगी, तो इसकी भी तो पांच बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? इतना बता दो मुझे भाई। ऐसा तो है नहीं कि नहीं भाई हम दोनों मिलकर अब एक हो गए, एक ही बार पांच साल बढ़ाएँगे, मतलब ढाई तेरे ढाई मेरे, ऐसा तो होगा नहीं। एज जब बढ़ेगी तो पांच इधर वाले भाई साहब की भी बढ़ेगी, तो पांच इधर वाले भाई साहब की बढ़ेगी। मतलब अगर ये दस का था तो ये लल्ला अब कितने का हो जाएगा भाई? पंद्रह साल का, ठीक है। और ये जो छुटपुट है ये कितने का हो जाएगा? ग्यारह का हो जाएगा। तो it means हमने क्या देखा, एज की बढ़ोतरी छब्बीस साल, मतलब कितने साल बढ़ोतरी हुई?
दस साल बढ़ोतरी हुई, मतलब सम ऑफ their edges, मतलब पांच साल अगर बड़े वाले भाई की बढ़ेगी तो पांच साल छोटे वाले भाई की भी बढ़ेगी। और अब, अब भी पिता, अब भी पिताजी बच्चों की एज से बड़े हैं, कितने बड़े हैं? डबल बड़े हैं। इसमें क्या लिखा है कि इनके एज के सम से भी कितने बड़े हैं? डबल। तो दो जो मल्टीप्लाई करूंगा किसके साथ करूंगा? छोटे के साथ, क्योंकि छोटा हमेशा कौन होता है? बच्चे। तो बस दो, तो x plus five two y plus ten, x plus five multiply two y multiply कितना हो गया भाई? ट्वेंटी। तो भाई सॉल्व करो इसको, हाँ जी इसको उठा के इधर ले आओ, x minus two y plus का फाइव वहां जाके माइनस का हो जाएगा, x minus two Y बराबर पंद्रह। भाई x की वैल्यू कितनी है? तीन वाई, तो क्या मैं x की जगह पे तीन वाई रख सकता हूं? जल्दी बोलो। पंद्रह, हाँ जी पंद्रह, तो तीन वाई में से दो वाई गया, y बराबर पंद्रह, यानी दोनों बच्चों की एज कितनी होगी? पंद्रह। लेकिन हमें बच्चों की एज थोड़ी निकालनी है, हमें तो पिताजी की निकालनी है। तो put y in equation first, यानी कि x बराबर तीन वाई, तीन वाई की वैल्यू पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, यानी कि पिताजी की एज कितने साल है बच्चे? पैंतालीस साल के हैं पिताजी। ठीक है, चलो नोट करो फटाफट। क्वेश्चन पसंद आया बच्चों? है प्यारा क्वेश्चन। इसमें समझने वाली बात बात यही है, बच्चों ने कई बार, मैंने पिछले साल, यानी ये जो सेट पेपर है ये दो हज़ार उन्नीस का सेट पेपर है, और मैंने ये देखा कि y plus five ज्यादातर बच्चों ने किया था ये, जबकि भाई थोड़ी सी बात सोचना भूल गए कि भाई जब दो बच्चों की एज मिलाकर है तो एक बच्चे की बढ़ेगी तो दूसरे की भी तो बढ़ेगी। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और।
चलो अब देखो भाई, इसी का सेकंड पार्ट, इसी का और पार्ट, इसी का और पार्ट, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन देख लो फिर खत्म करते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर कल वाली क्लास में बच्चों मैं कोशिश करूँगा कि ये खत्म करा दूँ, ठीक है। चलो आज का लास्ट क्वेश्चन कह रहा भाई एक फ्रैक्शन है वो वन बाय थ्री हो जाता है जब न्यूमरेटर में से, अंश में से दो घटाते हैं, और कह रहा है वही फ्रैक्शन वन बाय टू हो जाता है जब डिनोमिनेटर में से वन माइनस करते हैं। तो बताइए फ्रैक्शन क्या है। देखो बच्चों क्या बोला गया है, कह रहा आपके पास एक फ्रैक्शन है, लेट द फ्रैक्शन इज, माना भिन्न है। बच्चों हमारे पास एक भिन्न है x बटा वाई, x बटा वाई, ये एक हमारे पास भिन्न है, फ्रैक्शन है। मुझे ये बात बताने की जरूरत नहीं है, आप सभी को पता है कि ये ऊपर वाली पार्टी को न्यूमरेटर कहते हैं, हिंदी में अंश कहते हैं, और नीचे वाले को डिनोमिनेटर कहते हैं, हर कहते हैं। क्या ये बात बताने की जरूरत है? नहीं, ये बात आप पहले से ही जानते हैं, ठीक है, बस बेसिक्स था इसलिए बता दिया। अब इसने जो जो बोला है वैसे करते जाओ अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। क्या बोला इसने? इसने बोला है कि फ्रैक्शन एक बटा तीन बन जाती है, फ्रैक्शन एक बटा तीन बन जाती है, फ्रैक्शन एक बटा तीन बन जाती है जब न्यूमरेटर में से टू माइनस करते हैं, जब न्यूमरेटर में से टू माइनस करते हैं। तो ठीक है जी, शुरू करते हैं। हाँ जी, when two is subtracted from numerator, ठीक है, जब अंश में से दो घटाएँ, लीजिए भाई, अंश में से, यानी अंश कौन है x, इसमें से दो घटा दो, और डिनोमिनेटर में कोई छेड़खानी नहीं, उसने सिर्फ बोला है कि अंश में से दो घटा दो तो फ्रैक्शन एक बटा तीन बन जाता है। क्या बोला उसने कि अगर न्यूमरेटर में से, अंश में से दो घटा देते हैं तो फ्रैक्शन क्या बन जाता है, एक बटा तीन। बात खत्म। तीन की मल्टीप्लाई इससे, वाई की मल्टीप्लाई इससे, तो तीन की मल्टीप्लाई इस पूरे से होएगी, वाई की मल्टीप्लाई वन से वन, सॉरी वाई अंदर मल्टीप्लाई थ्री एक्स, अंदर multiply minus six Y, plus का वाई इधर आके माइनस का, माइनस का सिक्स इधर आके प्लस का। इक्वेशन नंबर फर्स्ट।
नाउ अब क्या बोला उसने, अब बोला उसने, अब इसने बोला है कि डिनोमिनेटर में से वन माइनस करना है। अब की बार किससे माइनस करना है? When one is subtracted from denominator, जब हर में से एक घटाया जाए, घटाया जाए। हाँ जी, अंश, ये अंश, अब देखो अब की बार माइनस करने के लिए किसमें से बोला है? डिनोमिनेटर में से। तो क्या हम न्यूमरेटर को छेड़ेंगे? बिल्कुल भी नहीं। डिनोमिनेटर कितना है? Y। हाँ जी, इसमें से कितना माइनस करने के लिए बोला है? एक। और ये घटाने पे कितना बन जाता है? एक बटा दो। उसने बोला है कि अगर न्यूमरेटर में से दो घटाओगे तो एक बटा तीन बन जाएगा, और डिनोमिनेटर में से एक घटाओगे तो कितना बन जाएगा? एक बटा दो। तो ठीक है जी, सॉल्व करते हैं। दो को इससे, वाई को इससे, क्या बन गया? Two x y minus one. Y को उठा के इधर ले आओ, टू एक्स माइनस वाई बराबर minus one. Equation number second, equation number second. तो इक्वेशन फर्स्ट भी आ गई, इक्वेशन सेकंड भी आ गई, सॉल्व कर देंगे। Solve equation first and second. तो इक्वेशन फर्स्ट है आपकी थ्री एक्स माइनस वाई बराबर छः, और ये है टू एक्स माइनस वाई बराबर माइनस वन। सॉल्व कीजिए। हाँ जी, सेम साइन है, चेंज करेंगे, माइनस माइनस है तो प्लस, माइनस है तो प्लस। हाँ जी, वाई से वाई कट गया, तीन में से दो गया एक्स, तीन और एक, क्योंकि अब तो ये प्लस का बन चुका है, तो छह और एक सात, तो यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई? सात। पुट एक्स इन इक्वेशन, किसी में भी रख सकते हो अब आप, तो मान लो हमने फर्स्ट में रख दिया, तो थ्री एक्स माइनस वाई बराबर छः, थ्री एक्स की वैल्यू सात माइनस वाई बराबर छः, सात या इक्कीस, प्लस का छः इधर आके माइनस, माइनस का वाई उधर जाके प्लस, इक्कीस में से छः गया, बोलो कितना बचेगा? पंद्रह बराबर वाई। तो इसका मतलब बच्चों x की वैल्यू सात, y की वैल्यू पंद्रह, तो फ्रैक्शन कितनी आई? X की वैल्यू सात, y की वैल्यू पंद्रह, यानी कि फ्रैक्शन कितनी आ गई? सात बटा पंद्रह। कितनी फ्रैक्शन आ गई? सात बटा पंद्रह। ठीक है, तो इस तरीके से बच्चों हमें ये क्वेश्चन करना पड़ता है थर्ड चैप्टर का। नोट करेंगे फटाफट। और आज की क्लास यहीं खत्म। नेक्स्ट क्लास में बच्चों हम लोग आगे बढ़ेंगे और इस सेट पेपर को खत्म कर देंगे। ठीक है, चलिए बाय।